हेलो एवरीवन, दोस्तों मेरा नाम है अनुराग शर्मा, MyPathshala पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो CHSL 2024 का मेंस हो गया, आंसर की भी आ गई, ठीक है। पूरा सॉल्यूशन जो मैथ के तीस के तीस सवाल थे वो मैंने आपको कराया भी था लाइव आकर के, वो भी सबसे पहले, है ना। अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज देखने को मिल रही है वो है जो बच्चों के स्कोर आ रहे हैं, है ना, कट ऑफ कितनी जा सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो सभी बच्चों के लिए जो सीजीएल मेंस की भी तैयारी कर रहे हैं, उनको भी देखने को मिलेगा कि पेपर जब आसान आ रहा है तो कट ऑफ पे किस तरह से फर्क पड़ रहा है। बहुत शानदार वीडियो है, मैं चीजों को बहुत डिटेल में आपको बताऊंगा और काफी एक मतलब कि प्रैक्टिकल वो कट ऑफ देने की कोशिश करूंगा जो वहां पर बन सकती है, ठीक है। देखो यहाँ पर जो डाटा अभी आया है, ये रैंक मित्रा जो है वहां पर ही इसको क्रेडिट जाता है, इस डेटा का पूरा का पूरा वहां का है, है ना। यहाँ पर अभी जो डेटा है ये 14,500 बच्चों का आ चुका है, यानी काफी अच्छा डेटा इस टाइम पे मौजूद है हमारे पास देखने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस डेटा में जो इंपॉर्टेंट चीजें देखने को मिल रही है, सबसे इंपॉर्टेंट चीजें उस पर ध्यान दो, ठीक है। 14,500 काफी अच्छा डेटा है, मतलब मेनली बहुत सारे बच्चों ने जिनका अच्छा स्कोर है सभी ने वहां पर अपना दे दिया है डेटा। देखेंगे ध्यान से तो 350 से ऊपर तो कोई बच्चा नहीं है, 345 से ऊपर टोटल 18 बच्चे हैं, ठीक है। 340 से ऊपर करीब 80 बच्चे हैं। और अब यहाँ पे देखो खेल शुरू होता है, 335 से ऊपर 300 ज्यादा बच्चे, 330 से ऊपर 800 के 750 बच्चे, है ना, और 325 से ऊपर, और देखो 320 से ऊपर, और यहाँ जाओ 315 से ऊपर, क्योंकि हमारी जो वैकेंसी है वो 3750 है टोटल, है ना। जो वैकेंसी है वो 3750 वैकेंसी है। और वहां पे जब आप ये देख रहे हो कि 315 से ऊपर ही 3700 से ऊपर बच्चे जा चुके हैं टोटल में, ठीक है। 310 से ऊपर ये रहे और 305 से ऊपर ये रहे। 305 से ऊपर कितने हैं, मैं यहाँ पे देखूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है मेरे लिए, 6580। क्यों? क्योंकि कुछ बच्चे यहाँ पर जो है टाइपिंग में फेल होने वाले हैं, कुछ बच्चे कंप्यूटर में भी फेल हो सकते हैं। हालांकि इस बार जो कंप्यूटर के एवरेज मार्क्स बन रहे हैं, कंप्यूटर में करीब करीब अपने जो है बन रहे ग्यारह बारह के अराउंड बन रहे हैं, है ना। तो फेल ज्यादा बच्चे नहीं होंगे, कुछ बच्चे होंगे, क्योंकि कंप्यूटर भी थोड़ा इजी लगा या बच्चों की तैयारी ठीक थी पिछले बार के मुकाबले, वो ठीक है। लेकिन इस पे ध्यान रखना, 6500 बच्चे 305 से ऊपर जा रहे हैं, ठीक है। अब इस पे आगे बात करेंगे हम और फिर कट ऑफ प्रेडिक्शन करना बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। देखो CHSL 2023 की बात करें तो वहां करीब 1200 वैकेंसी थी। कट ऑफ जो गई थी जनरल की वो 293 थी, ठीक है। ये एक एक पोस्ट के लिए थोड़ी कम थी, वो, वो एक अलग मैटर है, लेकिन 293 कट ऑफ थी। ओबीसी की 290, ईडब्ल्यूएस की भी करीब इतनी कट ऑफ थी, ठीक है। CHSL 2022 की बात करूं तो वहां 3240 वैकेंसी के अराउंड थी, तो यूआर की कट ऑफ 280 थी, बाकी सारी कट ऑफ थी। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हम कर लेते हैं कि CHSL 2023 में जो हुआ था वहां पर डेटा कुछ इस अराउंड था कि 300 से ऊपर करीब 1000 बच्चे थे, ठीक है। इस डेटा को ध्यान में रखो, 300 से ऊपर 1000 बच्चे थे, है ना। और यहाँ पर जो अपने कंप्यूटर कंप्यूटर में जो फेल होने वाले, कंप्यूटर काफी बच्चे फेल हुए थे, वो 300 से ऊपर में 400 बच्चे थे, है ना। यानी अगर मैं मोटी मोटी बात करूं तो करीब करीब 40% बच्चे वहां पर फेल हो जा रहे हैं, है ना। इस बार भी टाइपिंग, इस बार कंप्यूटर में ज्यादा नहीं हो रहे, लेकिन टाइपिंग कंप्यूटर मान करके आप 40% मान लो फेल हो रहे हैं, है ना। तो हमने अभी देखा बहुत ध्यान से कि भाई 6500 बच्चे 305 से ऊपर है, इसमें से आप मान लो कि 40% फेल हो गए, है ना, तो 65 का आप करोगे, 6500 का आप 60% लोगे तो वो भी कितना आएगा, 3900 के अराउंड, है ना। 3900 बच्चे वहां पर बनेंगे इतने जो कि 305 से ऊपर जा रहे होंगे इजीली, है ना। तो जो कट ऑफ यहाँ पे देखने को मिलेगी उस पे ध्यान देंगे अब हम। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हमारा वीडियो का ये है, जो कट ऑफ देखने को मिलेगी वो करीब करीब इतनी जा सकती है। जो हमारी टोटल वैकेंसी है इस बार 3750 है, तो यूआर की कट ऑफ करीब करीब इतनी जा सकती है, बहुत हाई जा सकती है, बहुत हाई है ये कट ऑफ, बहुत ज्यादा हाई है, ठीक है ना। 308 के अराउंड भी लग सकती है, 310 भी टच कर सकती है, इस रेंज में कट ऑफ करीब करीब रह सकती है। ओबीसी की बात करूं तो ये जनरल की थी, ओबीसी की बात करें तो वहां पर 306 के अराउंड या 300, 306, 307 इस तरह से, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 305, 306 के अराउंड, 307 भी टच कर जाए। एससी की बात करें तो 290 के अराउंड और एसटी की बात करें तो 272, 275 इस अराउंड कट ऑफ टच कर सकती है। ये जो है एक रफ आइडिया है, ये मैं पहले बताऊं, लेकिन ये काफी ज्यादा जो डेटा हमें अभी तक मिला उस पे बेस है, है ना। और मुझे ऐसा लगता है कि इसके अराउंड कट ऑफ रह सकती है। जो चीजें मैंने यहाँ पर देखी वो मैंने आपको बता भी नहीं कि किस तरह से मैंने चीजों को देखा है, है ना। हो सकता है उससे एक दो नंबर नीचे जाए तो बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन करीब करीब इतना आ रहा है कि यहाँ तक कट ऑफ पहुंच सकती है। तो कट ऑफ काफी ज्यादा हाई बन रही है। अगर पेपर थोड़ा ईजी है तो कट ऑफ हाई बन रही है, ठीक है। आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए सीजीएल मेंस वालों को, अब उनकी बात करेंगे, ठीक है। सीजीएल मेंस की जब मैं बात करूं तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना एक, वो क्या है कि आपको, है ना, जो लेटेस्ट पैटर्न है उसके अराउंड अपनी तैयारी को रखना चाहिए, बार बार कहता रहता हूँ, ठीक है। लेटेस्ट पैटर्न जो क्वेश्चंस का है, है ना, जो हमारा टीसीएस का पैटर्न है उसमें कोई बदलाव हो नहीं रहा है, वैसे ही क्वेश्चन यहाँ पे सीएचएसएल मेंस में देखने को मिले, उन्हीं पे ज्यादा फोकस करो, ठीक है। मैंने यहाँ यूट्यूब पर ही प्रैक्टिस सेट कराए हैं मैथ के, ठीक है। करीब करीब मैंने टोटल में प्रैक्टिस सेट जो हमने किए वो 48 टोटल प्रैक्टिस सेट किए हैं, 48। अब हम एक्सपेक्टेड कर रहे हैं, दो एक्सपेक्टेड सेट कर चुके हैं, ठीक है। तो टोटल 50 तो यही हो गए, 1500 सवाल जो कि लेटेस्ट पैटर्न पे, इसमें सीएचएसएल 2024 के, ठीक है, सीपीओ 2024 वाले सिलेक्शन पोस्ट के, सीजीएल 2024 प्रीलिम्स पे बेस्ड सवाल, उन पे वो वाले सारे सवाल अच्छे अच्छे, सारे मुश्किल सवाल और उन पे बेस्ड अच्छे सवाल सारे करा चुका हूं यहाँ पे। और लेटेस्ट पैटर्न को पकड़ करके बहुत अच्छी प्रैक्टिस वहां पे मैंने आपको कराई है। सारे के सारे आप एक बार सेट लगा लो। अभी तक अगर आपने मेरी क्लास फॉलो नहीं की है, यूट्यूब वाली प्रैक्टिस सेट नहीं किए हैं, डेली थर्टी क्वेश्चन होते हैं, है ना, एक कम ज्यादा नहीं है, ऐसे सात आठ क्वेश्चन मैं नहीं कराता, डेली थर्टी क्वेश्चन।
ठीक है। डेली थर्टी क्वेश्चन जैसा पेपर वहाँ आएगा, प्रोबेबिलिटी स्टैट्स की वेटेज भी उतनी है ना, करीब तीन या चार सवाल वहाँ पे रहेंगे, दो स्टैट्स के एक प्रोबेबिलिटी का, या दो प्रोबेबिलिटी एक स्टैट्स, इस तरह से चलता है, ठीक है। और वहाँ पे प्रिज्म पिरामिड जो है अपना, है ना, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो है हमारा, पार्टनरशिप के सवाल, ये ज्यादा आते हैं मेंस में, तो वो सारे हम करते हैं कवर उसमें डेली अच्छे अच्छे क्वेश्चन, और एक एक करके हमने लगभग सारे कॉन्सेप्ट भी कवर कर लिए, अच्छे सवाल लेवल के सवाल किए। मेरी ये कोशिश है कि जब आप एग्जाम में बैठो तो आपको एग्जाम इजी लगे, इसको फोकस में रखते हुए मैंने सारी पढ़ाई कराई है, ठीक है ना। डेली जो मेरी प्रैक्टिस सेट फॉलो कर रहे हैं, डेली जो मेरी क्लासेज यूट्यूब पे फॉलो कर रहे हैं, उसमें बहुत से बच्चे अच्छा स्कोर करके भी आए हैं, है ना। थ्री ट्वेंटी, थ्री ट्वेंटी थ्री सारे अच्छे बच्चे जुड़े हुए हैं, है ना। इस तरह से स्कोर आ रहे हैं थ्री सिक्सटीन। तो आप भी ट्राई करो कि आप यहाँ से फॉलो अगर कर रहे हो तो आप दो दो सेट फटाफट फॉलो करते हुए आप एक्सपेक्टेड तक पहुंचो, मेरे पास पहुंचो, ठीक है। पहले से स्टार्ट करो, दो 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 कवर करोगे, पंद्रह दिन बाद मैथ में कंफर्टेबल हो जाओगे, ठीक है। मैथ की टेंशन तो पूरी यहाँ से खत्म हो जाएगी। अगर अगर एग्जाम जल्दी होता और मैं कम करवा पाता तो शायद मैं इतना ना बोलता ये चीज के, लेकिन अब तो मैं खुल के बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत आपको प्रैक्टिस कराई है। यहाँ से मैथ की टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी, लेटेस्ट पैटर्न के सवाल सारे के सारे हो जाएंगे, ठीक है। ये आपको चीजें ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज है कि चारों के चारों अपने इंपॉर्टेंट है ना, चार सब्जेक्ट है आपके, चारों इंपॉर्टेंट है। इस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है, आप बराबर मेहनत करो चारों पे, है ना, चाहे वो जीएस हो चाहे वो इंग्लिश हो, इन पे भी उतना ही एफर्ट करना है, है ना। रीजनिंग और मैथ जहां भी आप स्कोर करोगे आपके फायदे में जाएगा। स्पेशली जो जीएस वाला पार्ट है, मैं बार बार इस पे फोकस करता हूँ कि आपके करीब करीब इतने मार्क्स पहुंच जाए तो अच्छा रहेगा, इतने मार्क्स पहुंच जाए तो अच्छा रहेगा, है ना, 45 45 प्लस तो आप रैंक मार सकते हो बहुत इजीली, है ना। ये बात मैं बोल रहा हूँ आपको, अगर आप यहाँ पे 20 25 पे रह गए, 30 पे रह गए तो बहुत मुश्किल होगा आपके लिए अच्छी रैंक लाना सीजीएल के अंदर। वैकेंसी अच्छी है, है ना, सीजीएल का पेपर भी अच्छे लेवल का थोड़ा आ सकता है, तो आपको ये कोशिश करनी है कि किसी तरह आपको, अगर आपके मार्क्स कम आ रहे तो किसी तरह 310 प्लस जाओ, है ना। 310 प्लस अगर पहुंचोगे एग्जाम में तो बहुत अच्छे चांसेस है, बात बन जाएगी, है ना। या फिर अगर आपको और ज्यादा इंप्रूवमेंट कर पा रहे हो, अपनी तैयारी अच्छी चल रही तो 330 तो टारगेट होना ही चाहिए। 330 प्लस में एक अच्छी इंस्पेक्टर पोस्ट मिलने के बहुत अच्छे चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो इन चीजों पे ज्यादा ध्यान देंगे, लेटेस्ट टीसीएस पैटर्न को फॉलो करते हुए अपनी पढ़ाई करनी है। सारे के सारे वही सवाल आ रहे हैं, कुछ कैलकुलेटिव क्वेश्चन जरूर आएंगे, अरिथमेटिक पे फोकस ज्यादा है, है ना। क्वेश्चन जो आए हैं सीएचएसएल में भी वो भी यही दर्शा रहे हैं कि आपसे थोड़ी बहुत कैलकुलेशन चाहता है वो, तो इन चीजों की अच्छी पकड़ हो, चाहे डिजिट सम से या फिर मल्टीपल से देखना चीजों को, आपको ये अप्रोच आनी चाहिए। सारी अप्रोच मैं आपको सिखाता रहता हूँ, है ना, जो मैंने सारे प्रैक्टिस सेट किए एक एक बेहतरीन अप्रोच आपको बताई है, ठीक है। तो इन चीजों पे फोकस करते हुए आप आगे बढ़ो और सीजीएल मेंस में फोकस अच्छे से रखो, अपना बना के रखो। कंपटीशन का लेवल हाई है, चीजों पे ज्यादा अच्छे से ध्यान देना है, ठीक है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, MyPathshala से जुड़ना चाहते हो या फिर कोई भी मटेरियल या कोर्स से रिलेटेड पूछना चाहते हो, इस नंबर पे कॉल करके आप जो है अपनी क्वेरी कर सकते हो, पूछ सकते हो। तो यही इंपॉर्टेंट एक वीडियो मैं आपके लिए लाया था, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी डाटा से रिलेटेड और अपनी कट ऑफ से रिलेटेड, ठीक है। तो अब मैं अनुराग शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।